परिचय।
क्या तुम उस जहाज़ को देख रही हो? हाँ, बहुत ही सुंदर दृश्य है वेदिका। तुम सही कह रही हो। क्या तुम्हें पता है कि तुम्हारी दृष्टि रेखा धरती से 45 डिग्री का कोण बनाती है? तुम सही कह रही हो वेदिका। यदि मैं तुमसे कहूँ कि हमारे भवन और जहाज़ के बीच की दूरी 10 मीटर है तो क्या तुम मुझे इस भवन की ऊंचाई बता सकती हो? मैंने अपनी त्रिकोणमिति बहुत अच्छी तरह से सीखी है। तुम्हारे प्रश्न का उत्तर है कि इस भवन की ऊंचाई 10 मीटर है।
वेदिका के प्रश्न का उत्तर देने के लिए अन्वेषा ने त्रिकोणमिति का उपयोग किया है। इस पाठ में आप एक त्रिभुज के कोणों और उसकी भुजाओं के बीच के संबंधों के बारे में सीखेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों को परिभाषित करना। विशेष कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों का परिकलन करना। पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों की गणना करना। त्रिकोणमिति की उत्पत्ति। त्रिकोणमिति शब्द की व्युत्पत्ति दो ग्रीक शब्दों से हुई है। त्रिकोण का अर्थ है त्रिभुज और मिति का अर्थ है माप। इस प्रकार त्रिकोणमिति गणित की एक शाखा के अंतर्गत आती है, जो एक त्रिभुज के कोणों और भुजाओं के मध्य संबंध दर्शाती है। मिस्र और कसदियों के लोग खगोलीय अध्ययन के लिए त्रिकोणमिति का उपयोग करने वाले सबसे पहले थे। ग्रीक खगोलशास्त्री तथा गणितज्ञ हिप्पार्कस ने पहली त्रिकोणमितीय तालिका को संकलित किया था। इसी वजह से उन्हें त्रिकोणमिति का जनक माना जाता है। त्रिकोणमितीय अनुपात। आइए त्रिकोणमितीय अनुपातों के साथ त्रिकोणमिति के लिए अपना परिचय शुरू करते हैं। हम निम्न करेंगे। त्रिकोणमितीय अनुपातों के रूप में कोणों को व्यक्त करेंगे। एक जैसे त्रिभुजों के त्रिकोणमितीय अनुपातों की तुलना करेंगे तथा उदाहरणों को हल करेंगे।
त्रिकोणमितीय अनुपातों के रूप में कोण। त्रिभुज XYZ को देखें, जो Y पर समकोण है। कोण X और Z दोनों न्यून कोण हैं। XY कोण Z की सम्मुख भुजा है। YZ कोण Z की संलग्न भुजा है। XZ कर्ण है। आइए अब त्रिभुज XYZ की भुजाओं के अनुपातों के रूप में कोण Z के विभिन्न मापों को व्यक्त करते हैं। कोण Z का साइन बराबर साइन Z बराबर सम्मुख भुजा बटे कर्ण। कोण Z का कोसाइन बराबर कॉस Z बराबर संलग्न भुजा बटे कर्ण। कोण Z का टेंजेंट बराबर टेन Z बराबर सम्मुख भुजा बटे संलग्न भुजा। कोण Z का कोसकेंट बराबर कॉसेक Z बराबर एक बटे साइन Z बराबर कर्ण बटे सम्मुख भुजा। कोण Z का सीकेंट बराबर सेक Z बराबर एक बटे कॉस Z बराबर कर्ण बटे संलग्न भुजा। कोण Z का कॉन्टेंजेंट बराबर कॉट Z बराबर एक बटे टेन Z बराबर संलग्न भुजा बटे सम्मुख भुजा। एक कोण को व्यक्त करने के लिए ग्रीक अक्षर थीटा का उपयोग किया जाता है, इसलिए साइन z को साइन थीटा के रूप में लिखा जा सकता है। इसी प्रकार cos z बराबर cos theta, tan z बराबर tan theta, cosec z बराबर cosec theta, sec z बराबर sec theta, cot z बराबर cot theta. समरूप त्रिभुजों के त्रिकोणमितीय अनुपात। दो त्रिभुज ABC और DEF लेते हैं। कोण A बराबर कोण D, कोण B बराबर कोण E, कोण C बराबर कोण F। अतः त्रिभुज की समानता की AAA कसौटी से त्रिभुज ABC त्रिभुज DEF के समान है, इसलिए दो त्रिभुजों की संगत भुजाएँ समानुपाती हैं। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि एक त्रिभुज की भुजाओं को बदलने से त्रिकोणमितीय अनुपात नहीं बदलता जब तक कि उसके कोणों को न बदला जाए। उदाहरण, त्रिकोणमितीय अनुपात के बारे में हमारी समझ को सशक्त बनाने के लिए आइए कुछ उदाहरण देखते हैं।
यह दिया गया है कि त्रिभुज ABC में B समकोण है, कॉस ए बराबर पाँच बटे तेरह है। अन्य त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात कीजिए। कॉस ए बराबर ए बी बटे ए सी बराबर पाँच बटे तेरह। इसका मतलब है कि भुजाएँ ए बी और ए सी पाँच बटे तेरह के अनुपात में हैं। अतः हम कह सकते हैं कि ए बी बराबर पाँच ए और ए सी बराबर तेरह ए, जहाँ ए एक धनात्मक संख्या है। पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार ये इस प्रकार है। आइए अब अन्य त्रिकोणमितीय अनुपातों का मान ज्ञात करते हैं। एक समकोण त्रिभुज PQR लेते हैं। निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार ये इस प्रकार है। विशेष कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। त्रिकोणमितीय अनुपात को समझने के बाद आइए अब हम निम्न की गणना करते हैं। 30 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात 60 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात 45 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात, शून्य डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात 90 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात 30 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात। आइए समबाहु त्रिभुज XYZ लेते हैं, जहाँ XY बराबर YZ बराबर XZ बराबर S है। कोण X बराबर कोण Y बराबर कोण Z है। आइए अब हम शीर्ष X से भुजा YZ को T पर काटने वाला एक लंब खींचते हुए त्रिभुज XYT और XZT में। XT बराबर XT है जो कि समान भुजा है। XY बराबर XZ है जो कि दिया हुआ है और कोण XTY बराबर कोण XTZ जो कि समकोण है। इसलिए RHS सर्वांग समता द्वारा त्रिभुज XYZ और त्रिभुज XTZ सर्वांगसम हैं।
इसलिए कोण YXT बराबर कोण ZXT बराबर 30 डिग्री के है। YT बराबर ZT बराबर एक एस बटे दो है। पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार त्रिभुज XYT में निम्न इस प्रकार है। 60 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात। पुनः समबाहु त्रिभुज XYZ लेते हैं। याद रहे कि XY बराबर YZ बराबर XZ बराबर S है। कोण X बराबर कोण Y बराबर कोण Z है। शीर्ष X से एक लंब YZ खींचा जाता है, जो भुजा YZ को T पर काटता है। त्रिभुज XYZ और त्रिभुज XTZ सर्वांगसम हैं, इसलिए YT बराबर ZT बराबर एक एस बटे दो है। पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार इस प्रकार है। 45 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात। समकोण समद्विबाहु त्रिभुज XYZ लेते हैं। XY बराबर YZ बराबर S है। कोण Y बराबर 90 डिग्री है। कोण X बराबर कोण Z बराबर 45 डिग्री है। पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार इस प्रकार है। पाठ की शुरुआत में वेदिका और अन्वेषा की चर्चा याद कीजिए। यहाँ दिखाया गया है कि अन्वेषा ने किस तरीके से भवन की ऊंचाई ज्ञात की थी। इस प्रकार भवन की ऊंचाई 10 मीटर है।
शून्य डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात। समकोण त्रिभुज XYZ लेते हैं। धीरे धीरे कोण Z की माप को कम करते हैं। आप देख सकते हैं कि XZ बाईं तरफ़ घूमती है तथा आड़ी होती जाती है। जब कोण Z की माप शून्य डिग्री तक घटाई जाती है, तब XZ YZ से मिल जाती है और XY की लंबाई शून्य हो जाती है। आइए हम देखते हैं कि त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान क्या होंगे। 90 डिग्री के त्रिकोणमितीय अनुपात। समकोण त्रिभुज XYZ लेते हैं। कोण Z की माप को धीरे धीरे बढ़ाते हैं। आप देख सकते हैं कि XZ दाईं तरफ़ घूमती है तथा खड़ी होती जाती है। जब कोण Z की माप को 90 डिग्री तक बढ़ाया जाता है तो XZ XY से मिल जाती है तथा YZ की लंबाई शून्य हो जाती है। आइए हम देखते हैं कि त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान क्या होंगे। इसलिए tan 90 डिग्री अपरिभाषित है। आइए हम एक तालिका में अपने अभ्यास को दर्शाते हैं। पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। दो कोणों को पूरक कहा जाता है। यदि उनकी मापों का योगफल 90 डिग्री के तुल्य हो। त्रिभुज XYZ लेते हैं, जो Y पर समकोण है। कोण X जमा कोण Y जमा कोण Z बराबर 180 डिग्री। कोण Y बराबर 90 डिग्री। कोण X जमा कोण Z बराबर 180 डिग्री घटा 90 डिग्री बराबर 90 डिग्री। कोण X बराबर 90 डिग्री घटा कोण Z या केवल X बराबर 90 डिग्री घटा Z। आइए सबसे पहले कोण Z के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात की सूची बनाएँ। आइए अब कोण X के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात की सूची बनाएँ। आइए सबसे पहले अपना अवलोकन तैयार करते हैं तथा प्रश्नों को हल करने के लिए उसका उपयोग करते हैं।
सेक 21 डिग्री कॉसेक उन्यासी डिग्री को हल करें। सेक 21 डिग्री बराबर कॉसेक 90 डिग्री घटा 21 डिग्री बराबर कॉसेक उन्यासी डिग्री। इसलिए सेक 21 डिग्री कॉसेक उन्यासी डिग्री बराबर कॉसेक उन्यासी डिग्री कॉसेक उन्यासी डिग्री बराबर कॉसेक वर्ग उन्यासी डिग्री। आइए अब उसी प्रश्न को अलग विधि से हल करते हैं। कॉसेक उन्यासी डिग्री बराबर सेक 90 डिग्री घटा उन्यासी डिग्री बराबर सेक 21 डिग्री। इसलिए सेक 21 डिग्री कॉसेक उन्यासी डिग्री बराबर सेक 21 डिग्री सेक 21 डिग्री बराबर सेक वर्ग 21 डिग्री। आइए एक और प्रश्न को हल करने का प्रयास करते हैं। यदि tan ए वर्ग बराबर कॉट 90 डिग्री घटा 25 डिग्री, कोण ए की माप ज्ञात कीजिए। tan ए वर्ग बराबर कॉट 90 डिग्री घटा ए वर्ग, इसलिए tan ए वर्ग बराबर कॉट 90 डिग्री घटा 25 डिग्री को इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। कॉट 90 डिग्री घटा ए वर्ग बराबर कॉट 90 डिग्री घटा 25 डिग्री। इसका तात्पर्य है कि 90 डिग्री घटा ए वर्ग बराबर 90 डिग्री घटा 25 डिग्री। दूसरे शब्दों में ए वर्ग बराबर 25 डिग्री, ए बराबर 5 डिग्री। क्या आप जानते हैं महासागरों में ज्वार की ऊंचाई और खगोलीय पिंडों के बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए त्रिकोणमिति का उपयोग किया जाता है। त्रिकोणमितीय अनुपात को याद करने के लिए S O H C A H T O A एक लोकप्रिय स्मरण युक्ति है। इसका मतलब sine opposite upon hypotenuse cos adjacent upon hypotenuse और टेन अपोजिट अपॉन एडजेसेंट है। यानी जया सम्मुख बटे कर्ण, कोज्या संलग्न बटे कर्ण, स्पर्श जया सम्मुख बटे संलग्न है। शब्द कोजाइन आर्यभट्ट द्वारा प्रयुक्त इसके संस्कृत प्रतिरूप कोटिज्या के जैसे लगता है। आधिजया को निरूपित करने के लिए शब्द साइन आर्यभट्ट द्वारा प्रयुक्त जीवा अथवा जया की लैटिन अनुवाद से निकला है।
सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक समकोण त्रिभुज में न्यून कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात। विशेष कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात जैसे शून्य डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री। पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात।